Welcome students, आज से हम लोग स्टार्ट करेंगे थ्योरी ऑफ मशीन का एक कोर्स। इसके अंदर हम लोग सिलेबस वाइज हम लोग आगे बढ़ेंगे। और आज के इस वीडियो में जो पहला इसका इंट्रोडक्टरी वीडियो है, इसके अंदर हम लोग बात करेंगे कि what is theory of machine, mechanisms क्या होते हैं, लिंक क्या होती है, पेयर्स क्या होते हैं, कितने टाइप के होते हैं और बहुत सारी बातें। तो ये कोर्स हम लोग पूरा थ्योरेटिकल नहीं पढ़ने वाले हैं। बेसिकली हम लोग थ्योरी प्लस उसके न्यूमेरिकल्स प्लस इंडस्ट्री में उसका क्या इंपॉर्टेंस है और इंडस्ट्री में वो किस टाइप का मैकेनिज्म कहाँ पे काम में आता है और कैसे आप लोग इस सब्जेक्ट को इंडस्ट्री से रिलेट कर सकते हैं। ठीक है, तो काफ़ी ध्यान से आपको ये लेक्चर्स देखना है। और अगर आपने ये पूरी लेक्चर सीरीज अच्छे से देखी तो आपको जितने भी क्वेश्चंस आपको बनते हैं गेट में, ई एस में, एस एस सी में, रेलवे में, थ्योरी ऑफ मशीन के, वो आपसे काफ़ी इजीली बन जाएंगे। और हम लोग काफ़ी क्विकली कोर्स करेंगे, ज़्यादा लंबा समय इसमें हम लगाएंगे नहीं, काफ़ी शॉर्ट वीडियो बनाएंगे, लेकिन उसमें मैक्सिमम इंसाइटफुल अपन लोग देने का प्रयास करेंगे। सो स्टार्ट करते हैं theory of machine. So what is theory of machine? सबसे पहली बात है कि जो थ्योरी ऑफ मशीन जो कि नाम से ही स्पष्ट है कि यहाँ हम लोग जो मशीन जो होती है उसकी थ्योरी की बात करने वाले हैं कि किस टाइप से उसके अंदर डिस्प्लेसमेंट आता है, किस टाइप से एक मशीन बनती है। ठीक है, तो आइए स्टार्ट करते हैं। बेसिकली थ्योरी ऑफ मशीन को हम लोग टू भाग में डिवाइड कर सकते हैं। बेसिकली आपने अगर आप मैकेनिकल इंजीनियर हैं तो आप जानते हैं आपने पहले सोम पढ़ा होगा, स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल। अब आप TOM पढ़ रहे हैं थ्योरी ऑफ मशीन, उसके बाद आप पढ़ेंगे अगले सेमेस्टर में डोम, डायनेमिक्स ऑफ मशीन। तो थ्योरी ऑफ मशीन और डायनेमिक्स ऑफ मशीन की आपको जो बुक मिलेगी हर जगह सेम रहेगी। एक्चुअली कुछ पोर्शन जैसे थ्योरी ऑफ मशीन के अंदर हम लोग बात करते हैं काइनेमेटिक्स की, ठीक है, काइनेमेटिक्स, और जो डोम रहता है उसके हम बात करते हैं डायनेमिक्स की। अब इनमें क्या डिफरेंस है, कई बार पूछ लिया जाता है कि what is difference between kinematics and dynamics. तो काइनेमेटिक्स के अंदर हम लोग क्या बात करते हैं कि किस टाइप का डिस्प्लेसमेंट है, किस टाइप की वेलोसिटी है, एक्सेलरेशन कितना है। तो हम लोग डिस्प्लेसमेंट, वेलोसिटी, एक्सेलरेशन की बात करते हैं जो भी आपका मैकेनिज्म होता है या मशीन के मशीन के इसके बारे में। यहाँ हम लोग किसी भी तरह के फोर्स की बात नहीं कर रहे हैं। लेकिन डायनेमिक्स के अंदर हम लोग क्या बात करते हैं, इसको हम दो भागों में डिवाइड करते हैं, काइनेमेटिक्स और स्टेटिक्स। काइनेटिक्स में हम लोग क्या करेंगे, बात करेंगे किस किस टाइप के फोर्सेस लग रहे हैं जब मशीन रनिंग कंडीशन में, ठीक है, मतलब जब मशीन आपकी चल रही है तो उसके अंदर कौन कौन से फोर्सेस आएंगे। और स्टेटिक्स के अंदर हम लोग बात करेंगे जब मशीन आपकी स्टेटिक कंडीशन में है तो उसके अंदर कौन कौन से फोर्सेस लगते हैं। जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं, अगर मैं बात करता हूँ स्टेटिक्स की तो इसके अंदर it deals with the study of the forces acting on a machine in rest. जब मशीन रेस्ट के अंदर हो तो कौन कौन से फोर्सेस उसके ऊपर आते हैं, उसकी हम लोग बात करते हैं स्टेटिक्स के अंदर। Now dynamics के अंदर हम it deals with the study the forces acting on various parts of machine.
ठीक है, कि जो जिस जो वेरियस पार्ट्स होते हैं मशीन के उस पर किस किस टाइप के फोर्स लगते हैं, हम लोग उसकी बात करते हैं डायनेमिक्स के अंदर। और काइनेटिक काइनेमेटिक्स के अंदर जैसे मैंने आपको बताया, इसके अंदर हम लोग study of the motion quite apart from the forces which produce that motion. हम लोग मोशन की बात करेंगे लेकिन जो फोर्स लग रहे हैं उस मोशन को प्रोवाइड करने में उसकी हम लोग बात नहीं करेंगे। बेसिकली आपको समझ में आ गया होगा कि थ्योरी ऑफ मशीन के अंदर हम लोग बेसिकली उसके मोशन के बारे में, डिस्प्लेसमेंट के बारे में, एक्सेलरेशन के बारे में, इन सब के बारे में बात करने वाले हैं। ठीक है, और जो काइनेटिक्स जो होता है उसके अंदर हम लोग क्या बात करते हैं, it is the study of inertia force which arise due to combined effect. Inertia forces की हम लोग बात करते हैं क्योंकि जब बहुत सारे फोर्सेस लगते हैं तो उसके कारण काफ़ी डिफरेंट टाइप के फोर्स भी उसके अंदर जनरेट होते हैं, तो उसकी हम लोग इसमें बात नहीं करने वाले हैं, हालांकि वो डोम का हिस्सा है। तो हम लोग जब डोम पढ़ेंगे तो इन चीज़ों की बात करेंगे। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं कि सबसे पहला क्वेश्चन आपको ये आता है कि मशीन होती क्या है, एक मशीन है क्या है, मैकेनिज्म्स होते क्या हैं, एक मशीन बनती कैसे है। ठीक है, तो जो स्मॉलेस्ट एलिमेंट है किसी मशीन का उसको हम बोलते हैं लिंक। ठीक है, मतलब अगर मुझे मशीन बनानी है तो सबसे मुझे क्या चाहिए, एक लिंक चाहिए। लिंक लाइक this, ये क्या है, लिंक है। और जब काफ़ी सारे लिंक आपस में जुड़ जाती है तो फिर क्या एक Chain बना देती है, लाइक this. अगर मैंने ये लिंक वन हो गई, ये लिंक टू हो गई, ये लिंक थ्री हो गई, ये लिंक फोर हो गई, मैंने क्या किया, इन चारों ले चारों लिंक को आपस में जोड़ दिया। यहाँ पे किसी ना किसी टाइप के जॉइंट से, मान लो जो भी जॉइंट बना मैंने बनाया, तो मेरी एक Chain तैयार हो गई। इस Chain में अगर मैं किसी एक पर्टिकुलर लिंक को फिक्स कर देता हूँ तो उसको मैं बोलता हूँ मैकेनिज्म। मतलब अगर मैंने इसको फिक्स कर दिया, फिर अगर मैंने यहाँ डिस्प्लेसमेंट दिया तो क्या होगा, यहाँ पर भी डिस्प्लेसमेंट आएगा, तो इसको हमने क्या बोल दिया, मैकेनिज्म। और ऐसे एक मशीन के अंदर मान लो अपन आइस इंजन की बात करते हैं तो वहाँ पर पिस्टन सिलेंडर का अलग मैकेनिज्म है, केम एंड फॉलोअर का अलग मैकेनिज्म है, गियर ड्राइव का अलग मैकेनिज्म है, डिफरेंशियल गियर का अलग मैकेनिज्म है। मतलब काफ़ी सारे मैकेनिज्म्स मिलकर एक मशीन बनाते हैं। क्लियर है? मतलब पहले सबसे स्मॉलेस्ट आपका लिंक है, लिंक के बाद आपकी Chain हम लोग बनाते हैं, फिर Chain को फिक्स करते हैं तो फिर क्या बनता है आपका मैकेनिज्म, और काफ़ी सारे मैकेनिज्म मिलकर आपकी एक मशीन बनती है। तो this is how एक लिंक से हम लोग मशीन तैयार करते हैं। ठीक है, तो मैकेनिज्म को हम लोग बोल सकते हैं कि device which transform motion to some desirable pattern. ठीक है, हम मैकेनिज्म बना क्यों रहे हैं, क्योंकि हमको जो मोशन है कहीं ना कहीं ट्रांसमिट करना है किसी प्री डिटरमाइंड जगह पर। प्री डिजायर, मुझे पता है कि चलो मुझे अगर कोई आ, मैं अगर क्रैंक इन स्लोटेड लीवर, मतलब कोई अगर मान लो मैं वेल्डिंग मशीन बना रहा हूँ तो मुझे पता है कि मुझे कहाँ से कहाँ डिस्प्लेसमेंट करवाना है, तो मुझे पता रहता है, उसके अकॉर्डिंग मैं मशीन मैकेनिज्म तैयार करता हूँ। तो मैकेनिज्म बेसिकली क्या कर रहा है, मोशन को ट्रांसमिट कर रहा है डिजायरेबल पैटर्न में, और इसके अंदर बेसिकली फोर्सेस कम आते हैं और बहुत लिटिल पावर ही ट्रांसमिट करता है। लेकिन जब हम लोग मशीन की बात करेंगे, लाइक अगर हम मशीन पे आते हैं तो मशीनली यहाँ आप देख सकते हैं कि टिपिकली कंटेन मैकेनिज्म्स, मतलब मशीन के अंदर काफ़ी सारे मैकेनिज्म्स होते हैं which are designed to provide significant forces and transmit significant power. तो जो मशीन होती है वो बेसिकली आपके जो फोर्सेस भी ट्रांसमिट करती है और पावर भी ट्रांसमिट करती है, पर जो मैकेनिज्म होते हैं वो मोटे तौर पर आपका ओनली मोशन ट्रांसमिट करते हैं। तो आइए हम लोग डिटेल में देखते हैं इन चीज़ों को कि आ, लिंक क्या होती है, कितने टाइप की होती है। सो जो हमारी लिंक होती है उसको हम लोग बोलते हैं Kinematic Link, ठीक है। इसको आप लिंक भी बोल सकते हैं या एलिमेंट भी बोल सकते हैं। अब Kinematic Link क्या होती है, तो एक रेजिस्टेंस बॉडी, रेजिस्टेंट बॉडी मतलब जिसके अंदर डिफॉर्मेशन जनरली नहीं आ सकता इजीली, या assembly of resistance body of a machine connecting other parts of the machine with relative motion between them. मतलब मान लो कोई लिंक है और एक और लिंक इसके रिलेटिव मोशन में लगी हुई है, तो ये लिंक होगी क्या होगी, इस लिंक के जो है इसके रिलेटिव क्या कर सकती है, मोशन कर कर सकती है। तो जब दो लिंक आपस में जुड़ी हुई हो और एक लिंक दूसरी लिंक के रिलेट के अबाउट रिलेटिव मोशन कर सके तो हम उसको बोलते हैं Kinematic Link, ठीक है। तो यही डिफरेंस है लिंक और Kinematic Link में। लिंक मतलब एक सिंपल आपका कोई से भी एक एलिमेंट हो गया, ये लिंक हो गया। लेकिन काइनेमेटिक हम तभी बोलेंगे जब वो किसी दूसरी लिंक के रिस्पेक्ट में रिलेटिव मोशन कर सके। क्लियर है। आगे बढ़ते हैं। kinematic chain भी तीन टाइप, लिंक जो होती है वो तीन टाइप की होती है। देखिए रिजिड लिंक होती है, मतलब लाइक आपका पिस्टन और सिलेंडर हो गया, ये मान लो आपका सिलेंडर है, इसके अंदर आपका पिस्टन है। तो अब जैसे आपकी क्रैंकशाफ्ट रोटेट करती है तो ऑटोमेटिक ये पिस्टन आपका अप डाउन होगा, लेकिन इसके अंदर इसके अंदर डिफॉर्मेशन कुछ नहीं आएगा। तो रिजिड लिंक मतलब जीरो डिस्प्लेसमेंट हो, मतलब लिंक के अंदर कोई डिफॉर्मेशन ना आए, मतलब अगर वो तीस सेंटीमीटर की तो तीस की रहे, अट्ठाईस की ना हो जाए after the load. Flexible link के मतलब क्या होगा कि फ्लेक्सिबल लिंक मतलब आपका बेल्ट ड्राइव हो गया, बेल्ट खींच सकती है आपस से सिकुड़ सकती है, तो जहाँ पर डिफॉर्मेशन आ सकता है। Chain ड्राइव हो गया, जहाँ पर डिफॉर्मेशन हो सकता है। और फ्लूइड लिंक जो होती है बेसिकली उसमें क्या होता है कि हाइड्रोलिक सिस्टम जो होते हैं आपके जितने भी, जहाँ पर हाइड्रोलिक फ्लूइड या गैसेस के थ्रू हम लोग फोर्स को ट्रांसमिट करते हैं, वहाँ पर हम लोग फ्लूइड लिंक के बारे में बात करते हैं। तो आइए इनको थोड़ा सा और देखें हम लोग कि रिजिड लिंक जो होती है उसके अंदर क्या होता है, which does not undergo any deformation while transmitting motion. जब आप मोशन ट्रांसमिट करते हैं तो उसके अंदर कोई डिफॉर्मेशन नहीं होता है। उसके कुछ एग्जांपल्स आप देख सकते हैं, क्रैंकशाफ्ट हो गया, पिस्टन हो गया, इसके अंदर बिल्कुल डिफॉर्मेशन नहीं होता। फ्लेक्सिबल लिंक मतलब क्या, which undergoes partial deformation without affecting the transfer motion. Motion को बिना अफेक्ट किए उनके अंदर पार्शियली डिफॉर्मेशन हो सकता है। एग्जाम्पल इसके आपका है rope drive, belt drive, chain drive और स्प्रिंग्स। इन सब में थोड़ा सा स्लाइटली डिफॉर्मेशन पॉसिबल है, लेकिन वो आपके मोशन को अफेक्ट नहीं करेगा। और जो तीसरा आपका आता है fluid link in which A link in which has fluid inside the container and motion is transmitted through fluid by pressure or compression. Like आपका हाइड्रोलिक प्रेस हो गया, ठीक है, हाइड्रोलिक जैक हो गए, हाइड्रोलिक क्रेन हो गए, इन सब के अंदर क्या होता है कि फ्लूइड भरा रहता है किसी कंटेनर में, हम जो लोग फ्लूइड को कंप्रेस करते हैं या प्रेशर देते हैं तो वो अपना जो भी पावर ट्रांसमिट कर देता है अदर जगह पर। तो इस तीन टाइप की लिंक बेसिकली हो सकती है पूरी दुनिया में और इनके थ्रू ही कोई ना कोई मशीन तैयार होगी। तो लिंक के बाद हम आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं मैकेनिज्म की, ठीक है। तो मैकेनिज्म क्या, an assembling of moving parts performing a complete functional motion. मतलब असेंबली ऑफ मूविंग पार्ट्स मतलब असेंबली ऑफ लिंक्स जो कि एक कंप्लीट फंक्शनल मोशन आपको प्रोवाइड करें। या और हम बोल सकते हैं मैकेनिज्म को कि मैकेनिज्म एक डिवाइस है जो ट्रांसफॉर्म करता है इनपुट फोर्स को और मूवमेंट को into desired set of output force and movement. जो भी आपका इनपुट फोर्स है उसको आपका डिजायर्ड आउटपुट है उसमें ट्रांसमिट करेगा मैकेनिज्म, जो हम लोग बता चुके हैं। तो this is like mechanism. मान लो ये आपका मैकेनिज्म तैयार है, आपने इसको को यहाँ डिस्प्लेसमेंट दिया तो आप देख सकते हैं ये भी डिस्प्लेसमेंट में आएगा और ये भी डिस्प्लेसमेंट में आएगा। मतलब अगर ये यहाँ पर आ गया तो ये यहाँ पहुँच जाएगा और ये यहाँ पहुँच जाएगा। सिमिलरली अगर आपने इधर से ट्रांसमिट इसको किया तो ये यहाँ पहुँच जाएगा, ये यहाँ पहुँच जाएगा, ये यहाँ पहुँच जाएगा। तो हमको जिस टाइप का मोशन, जिस टाइप का डिस्प्लेसमेंट प्रोवाइड करना है उसके अकॉर्डिंग हम लोग मैकेनिज्म तैयार करते हैं। कोई भी मशीन बिना मैकेनिज्म के नहीं बन सकती, ये अभी आप गांठ बांध के रख ले। क्लियर है? अगर आपको ये इतना समझ में आ गया तो आप फाड़ देंगे थ्योरी ऑफ मशीन के अंदर आगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। Now link हमने समझ ली, लेकिन हम लोग अब बात करते हैं Pair की, कि Pair होते क्या हैं। A joint of two links that permits relative motion is called pair. मतलब जब दो लिंक आपस में जुड़ेगी और उनके रिलेटिव मोशन कर सकती है एक दूसरे के, तो उसको हम बोलते हैं Pair. ठीक है, दो लिंक को हम जोड़ेंगे तो कहीं ना किसी या किसी ना किसी जॉइंट के थ्रू जोड़ेंगे, है ना। तो चाहे वो किसी भी टाइप का जॉइंट हो, तो उसको जो Pair बनेगा उसको हम बोलते हैं काइनेमेटिक Pair. और अब बात करते हैं हम टाइप्स ऑफ kinematic pair, क्योंकि kinematic pair बहुत सारे हो सकते हैं। sliding pair हो सकता है जो स्लाइड करें, नहीं टर्निंग pair से टर्न करें, screw pair. तो बात करते हैं कितने टाइप के हो सकते हैं। तो जो काइनेमेटिक काइनेमेटिक पेयर्स होते हैं उसको हम लोग बेसिकली तीन टाइप से डिवाइड कर सकते हैं। पहला है nature of relative motion between the link, मतलब दो लिंक के बीच में किस टाइप का रिलेटिव मोशन हो उसमें हम लोग बता सकते हैं। दूसरा है कि nature of contact between the links, किस टाइप का लिंक के बीच में कॉन्टैक्ट है उसके थ्रू हम लोग बता सकते हैं। और तीसरा हमारा आता है नेचर ऑफ मैकेनिकल अरेंजमेंट, किस टाइप का मैकेनिकल अरेंजमेंट है उसके अकॉर्डिंग भी हम लोग बता सकते हैं। तो पहला हम लोग बात करते हैं नेचर ऑफ रिलेटिव मोशन, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इसके कितने टाइप के टाइप हो सकते हैं। तो पहला आपका आता है sliding pair. Sliding pair मतलब क्या होगा, जब कोई एक दूसरे के ऊपर स्लाइड, जैसे मान लो आपका ये सिलेंडर है या आपका पिस्टन है, तो पिस्टन क्या कर रहा है, स्लाइड कर रहा है सिलेंडर के अंदर, तो इस टाइप का Pair आपका क्या होगा, sliding pair. Now turning pair, turning pair मतलब क्या होगा, जब टर्निंग हो रही हो, मान लो ये शाफ्ट है कोई, ये आपका बुश लगा हुआ है, तो यहाँ क्या हो रहा है, ये शाफ्ट क्या कर रही है, रोटेट कर रही है, टर्न कर रही है बेसिकली इसके अंदर, ये वाला टर्न कर रही है ना, रोटेट कर रही है शाफ्ट बुश के अंदर, तो क्या हो गया, turning pair. Like cylindrical pair, rolling pair हम लोग देखते हैं सबको, ये हो गया आपका sliding pair, ठीक है। जहाँ क्या हो रहा है, ये जो है स्लाइड कर रहा है इस ब्लॉक के अंदर। नेक्स्ट आपका आता है टर्निंग Pair, यहाँ क्या हो रही है, एक revolution of shaft, shaft rotate कर रही है इसके अंदर, और यहाँ से पूरा एंड फिक्स है आपका, ये बेरिंग लगे हुए हैं, तो बस एक ही मोमेंट पॉसिबल है, कौन सा वाला, ये वाला सर्कुलर मोमेंट पॉसिबल है, उसको हम बोलते हैं टर्निंग Pair, क्योंकि यहाँ पर टर्न हो रहा है। cylendrical pair में क्या होगा कि दोनों स्लाइडिंग भी हो सकती है और टर्निंग भी हो सकती है। लाइक यहाँ पर बेरिंग नहीं लगे हुए, मतलब ये शाफ्ट इस ब्लॉक के अंदर ये वाला डिस्प्लेसमेंट भी कर सकती है, ऐसा मूव भी कर सकती है और घूम भी सकती है, तो उसको हम बोलते हैं cylendrical pair. Helical pair या screw pair, हम लोग जहाँ पर ऐसा डिस्प्लेसमेंट हो और जहाँ पर थ्रेड्स हो वहाँ हम लोग हेलिकल Pair बोलेंगे। या स्क्रू जब आप लोग कसते हैं, नट बोल्ट वाला हो गया, तो वो कौन सा हो गया, जब बोल्ट के ऊपर नट चल रही है तो वो क्या हो गया, screw pair हो गया। Then rolling pair, जब कोई चीज़ रोल कर रही हो लाइक this, जो आपका फ्लेट बेल्ट हो गया, Chain ड्राइव हो गया, वो क्या रोलिंग Pair. रोलिंग Pair में क्या हो रहा है कि रोटेट भी कर रहा है और ट्रांसफॉर्म भी हो रहा है। लाइक आपका टायर हो गया है ना, जब टायर अगर ये घूम रहा है तो क्या हो रहा है, ये रोटेशनल मोशन भी हो रहा है प्लस साथ में आगे ही बढ़ रहा है, मतलब ट्रांजिशनल भी हो रहा है, तो उस टाइम उस टाइप के मोशन को हम Pair को बोलते हैं रोलिंग Pair. उसके बाद स्पेरिकल Pair, जो आप गियर लगाते हैं, गियर शिफ्ट करते हैं, इसके अंदर ये यहाँ पर रोटेट कर सकता है हर एरिया में, इसलिए हम इसको बोलते हैं स्पेरिकल Pair, ठीक है। अब आते हैं हम लोग टाइप्स ऑफ काइनेमेटिक्स पेयर्स को हम लोग डिवाइड करते हैं नेचर ऑफ कॉन्टैक्ट के बारे में। तो नेचर ऑफ कॉन्टैक्ट में दो टाइप के हो सकते हैं आपका यहाँ पर, लोअर Pair और हायर Pair. ये बहुत जानना, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, क्योंकि हम लोग कई बार आपको नाम आएगा कि ये किस टाइप्स का Pair है, उसके अकॉर्डिंग हमको न्यूमेरिकल्स में चीज़ें इनपुट डालना पड़ेगा। तो जो हमने पढ़े अभी तक टर्निंग Pair, sliding pair, उस उसमें से ही कुछ जो Pair है वो लोअर है और कुछ क्या है, हायर Pair है। तो पहले हम लोग बात करते हैं लोअर Pair की। तो जो लोअर Pair होते हैं, जब भी जो आपका कॉन्टैक्ट है वो सरफेस टू सरफेस कॉन्टैक्ट में हो, मतलब पूरी सरफेस कॉन्टैक्ट में आए, लाइक सिलेंडर है, पिस्टन है, ठीक है, तो पिस्टन मोर मोशन में आ रही है तो पूरा उसका पिस्टन का सरफेस एरिया क्या है, कॉन्टैक्ट में किसके हैं, आपके सिलेंडर के, तो क्या हो गया, लोअर Pair. मतलब जब भी स्लाइडिंग जो आपका जितने भी टर्निंग हो गया, टर्निंग में भी क्या हो रहा है आपका जो टर्निंग Pair था वहाँ क्या हो रहा था कि आपका कॉन्टेक्ट में आ रहा था इसका पूरा एरिया, तो again it is lower pair. ठीक है, मतलब जब सरफेस टू सरफेस कॉन्टेक्ट में आए किन्हीं Pair के बीच में तो उसको हम बोलते हैं लोअर Pair लाइक this. देखिए अब यहाँ पर क्या हो रहा है, सरफेस कॉन्टेक्ट में आ रही है इस शाफ्ट के, तो ये कौन सा Pair है, लोअर Pair. और हायर Pair में क्या होगा, जब पॉइंट या फिर लाइन कॉन्टेक्ट हो दो लिंक के बीच में या दो एलिमेंट्स के बीच में, तो वो हम बोलते हैं higher pair, like this cam and follower. या केम है तो केम का ओनली जो अपर हिस्सा है यही कॉन्टेक्ट में है फॉलोवर के, है ना। गियर हो गया, गियर में भी क्या होता है, ऐसे ही कुछ होता है अरेंजमेंट, तो only tit to tit contact में आते हैं। तो ये सभी एग्जाम्पल किसके हैं, लोअर Pair के। ठीक है, तो लोअर Pair हायर Pair में आपको I think I hope clear होगा मामला। उसके बाद आगे बढ़ें, नेचर ऑफ मैकेनिकल कंस्ट्रेंट। अगर मैकेनिकल कंस्ट्रेंट की बात करें तो दो टाइप से आ, उसमें हम लोग डिवाइड कर सकते हैं। पहला है क्लोज्ड Pair. क्लोज्ड मतलब when two elements of pair are held together mechanically they constitute a closed pair. जितने भी बेसिकली ये Pair हैं वो क्या है, क्लोज Pair ही होते हैं, जहाँ पर दोनों जो एलिमेंट्स हैं वो प्रॉपर मैकेनिकली अरेंज हो। जैसे लाइक अगेन एग्जांपल दूंगा आपको मैं, पिस्टन सिलेंडर का या क्रेंक का ले लो आप, जहाँ पर क्या होता है कि प्रॉपर अरेंजमेंट हो, मैकेनिकल का अरेंजमेंट हो। और जो अनक्लोज्ड Pair होते हैं जहाँ पर two elements of pair are not held together mechanically they constitute unclosed pair, like cam and follower. ये आपका फॉलोवर हो गया, आपका केम हो गया, तो यहाँ पर ये दोनों मैकेनिकली जुड़े हुए नहीं है। ठीक है, बस ये रोटेट कर रहा है तो ये उसके ऊपर ऊपर इसको ये मोशन दे रहा है, तो इसको हम बोलते हैं अनक्लोज्ड Pair. फाइनली एक और चीज़ जो आपको ध्यान रखना है before starting the numerical phase कि कंस्ट्रेंट मोशन क्या होते हैं। तो कंस्ट्रेंट मोशन को हम लोग बेसिकली तीन भागों में डिवाइड करते हैं। पहला हमारा रहता है completely constrained motion. Completely constrained motion मतलब क्या कि अगर आपका जो Mechanism है, जो मोशन है वो पूरा कंप्लीटली कंस्ट्रेंट हो, लाइक this आपका ये अगर शाफ्ट है, ये किसी बुश के अंदर रोटेट कर रही है और यहाँ पर आपने मैकेनिकली बेरिंग लगा रखे हैं, तो अब क्या होगा, इसका एक मोशन एक ही डायरेक्शन में होगा, अब ये कहीं और मूव नहीं कर सकती, तो उसको हम बोल सकते हैं कम्प्लीटली कंस्ट्रेंट मोशन, कि आपका मोशन एक जो आपने उसको इनपुट दे रखा है उस डायरेक्शन में चलेगा, अदरवाइज वो नहीं चलेगा। तो this completely constrained motion. Uncompletely constrained motion में क्या होगा कि आपका मोशन लाइक this, अगर यही शाफ्ट है, यहाँ मेरा एक ब्लॉक है, बुश है, तो यहाँ पर ये ऐसे भी रोटेट कर सकती है और घूम भी सकती है, तो ये अनकम्प्लीटली कंस्ट्रेंट मोशन है, मतलब पूरा कंप्लीट कंस्ट्रेंट नहीं है। अब ये स्लाइड भी कर सकती है और रोटेट भी कर सकती है। और सक्सेसफुली कंस्ट्रेंट मोशन में क्या होगा, लाइक आपका आप किसी एक्सटर्नल फोर्स के थ्रू अनकम्प्लीटली कंस्ट्रेंट मोशन को कंस्ट्रेंट करते हो, लाइक this कि मान लो कोई पिवोटल पाइवोटल बेरिंग है, है ना, यहाँ पर कोई लोड लगा हुआ है, तो हम लोग क्या करते हैं, अपर से ऐसा लोड लगा देते हैं कि ये ऊपर ना जाए, तो हमने अनकंस्ट्रेंट मोशन क्या कर दिया, कंस्ट्रेंट कर दिया। तो इस टाइप से हम लोग इसको तीन भागों में डिवाइड कर सकते हैं। वन मोर थिंग, लाइक यहाँ आप देख सकते हैं ये आपका हो गया कम्प्लीटली कंस्ट्रेंट मोशन, क्योंकि यहाँ पर ओनली रोटेशन हो सकता है। ये अनकंस्ट्रेंट Pair, यहाँ पर रोटेशन और डिस्प्लेसमेंट दोनों हो सकते हैं। और सक्सेसफुली कंस्ट्रेंट में क्या किया, ऊपर से हमने एक लोड लगा दिया, इसे फुट स्टेप बेरिंग में लगाते हैं, और ये लोड ने क्या किया, इसको ऊपर जाने से रोक दिया, तो ये कंस्ट्रेंट हो गया सक्सेसफुली कंस्ट्रेंट Pair. Now हमने kinematic Link की बात कर ली, काइनेमेटिक Pair की बात कर ली, अब kinematic chain क्या होती है। तो अगर आपकी जो लिंक है कि आपकी जो फर्स्ट लिंक, ये फर्स्ट लिंक है मान लो, second link, third link, fourth link, one two three और फोर, तो जब फर्स्ट लिंक आपकी फोर्थ लिंक से जुड़ जाए और एक डिफिनाइट मोशन में ट्रांसमिट करे पावर को, तो उसको हम बोलते हैं kinematic chain. If the last link is join to first link, मतलब ये लास्ट लास्ट लिंक है, इसने क्या जुड़ गई, फर्स्ट लिंक से, to transmit definite motion, then it is known as kinematic chain. मतलब अगर आपकी लास्ट लिंक फर्स्ट लिंक से ज्वाइन हो जाए तो उसको हम बोलते हैं kinematic chain. और उसमें से अगर हम किसी एक लिंक को फिक्स कर देंगे तो क्या हो जाएगा आपका मैकेनिज्म। तो हम लोग to determine the given assemblies of links from the kinematic chain और नॉट, अब अगर हमको ये डिसाइड करना है कि कोई असेंबली हमको दी हुई है वो kinematic chain है या नहीं है, तो उसके लिए दो इक्वेशन है जिसके थ्रू हम लोग ये पता कर सकते हैं कि कोई चीज़ kinematic chain है या नहीं है। क्योंकि अगर kinematic chain होगी तो ही वो मैकेनिज्म के रूप में काम कर पाएगी, अदरवाइज वो जो आपका मोशन रहेगा उसको डिफिनाइट वे में ट्रांसमिट नहीं कर पाएगी। तो अगर अभी तो चार लिंक है तो आप देख सकते हो क्या तो kinematic chain या नहीं। अगर मान लो बहुत सारे लिंक हो तो फिर वहाँ पर बहुत डिफिकल्ट हो जाता है हमको पता करना कि kinematic chain है या है या नहीं है, ठीक है। तो उसका लाइक जो फॉर्मूला पहला है आपका है L equal to two P minus four. L हो गया आपका नंबर ऑफ लिंक, पी हो गया नंबर ऑफ Pair, ठीक है। <clears throat> लिंक मतलब चार है यहाँ, Pair भी यहाँ पर चार है, तो four equal to four minus four into four, sorry two into four minus four, तो eight minus four, four equal to four. इसका मतलब ये जो है क्या है, kinematic chain है। और जो दूसरा फॉर्मूला आपका यहाँ आता है वो ये है कि J equal to three by two L minus two. J हो गया आपका यहाँ पर जॉइंट, ठीक है, एल हो गया आपका number of link, ठीक है। तो ये दो फॉर्मूले के थ्रू हम ये पता कर सकते हैं कि कोई चीज़ जो है वो kinematic chain है या नहीं है। अगर वो kinematic chain नहीं है तो उसका आप मैकेनिज्म नहीं बना सकते, क्योंकि वहाँ पर जो उसका मोशन रहेगा, जो ट्रांसमिट रहेगा, वो डिफिनाइट नहीं रहेगा, ठीक है। आगे हम लोग अगले जो अगला इस लेक्चर में हम लोग ये जानेंगे कि किस टाइप से kinematic chain बन सकती है, और काफ़ी सारे एग्जाम्पल्स के बाद फिर हम लोग डिग्री ऑफ फ्रीडम पढ़ेंगे और फिर हम लोग inversion of four bar chain और ये आगे सिलेबस वाइज आगे बढ़ते चले जाएंगे। So thank you for watching this video. और अगर इस वीडियो में अगर आपको कोई डाउट आया है तो आप अभी से क्लियर कर लें, आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, आप मुझे क्लास में पूछ सकते हैं और या आप मुझे मेल कर सकते हैं। और इस वीडियो सीरीज़ को लगातार पाने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसके अलावा भी हम काफ़ी सारे वीडियोज़ लेके आने वाले हैं जो ट्रेंडिंग टॉपिक्स हैं, जो रिसर्च टॉपिक्स हैं या जो जॉब अपडेशन आती है उसको भी हम लोग इस चैनल पे लाने वाले हैं। So thank you for watching this video. अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो आप अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं, जिससे उनको भी बेनिफिट मिले। Thank you.